नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है navish_garden में। दोस्तों आज हम बात करेंगे petunia flowers के बारे में। petunia जो है वो एक सीजनल प्लांट है दोस्तों, फ्लावरिंग प्लांट है और इसके अंदर जो है वो सर्दियों में फ्लावरिंग होती है। सर्दियों में विशेषकर नवंबर से लेकर के दिसंबर, जनवरी, फरवरी और अप्रैल, मई तक भी इसमें फ्लावरिंग होती है दोस्तों। इसको टेम्परेचर जो है वो कम से कम भी 20 डिग्री से नीचे नीचे जब रहता है तो इसके अंदर फूल खिलते हैं। 25 डिग्री तक भी इसके अंदर फ्लावरिंग होती रहती है। इसके ऊपर जब टेम्परेचर चला जाता है तो फूलों का साइज़ छोटा होना स्टार्ट हो जाता है और धीरे धीरे टेम्परेचर के बढ़ने के साथ साथ जो है ये डेड हो जाता है प्लांट। ये जो प्लांट है दोस्तों, जो पहाड़ी एरिया है उसके अंदर तो रेगुलर बने रहते हैं, लेकिन बाकी जो इंडिया का हिस्सा बचता है उसके अंदर मौसम के हिसाब से ही उगते हैं, जैसे कि सर्दियों में ही उगते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं इसको ग्रो करने की कि हम इसको ग्रो कैसे करें। तो इसको जो ग्रो करने का तरीका है दोस्तों वो सीड से ग्रो किया जा सकता है और इसकी कटिंग भी लगाई जा सकती है। सीड से अगर आप ग्रो करो तो ज़्यादा बेटर रहता है दोस्तों। अगर आप इसकी कटिंग लगाते हैं तो कटिंग इतनी ज़्यादा नहीं चलती है, फंगस की वजह से मर जाती है। अदरवाइज़ ऐसा नहीं है कि कटिंग से लगेगा नहीं, लग जाएगा, लेकिन जल्दी जो है वो सीड से ग्रो होगा दोस्तों। और अगर आप अपने प्लांट को बुशी बनाना चाहते हैं तो टाइम टाइम पर इसकी जो है पिंचिंग करते रहें। जो भी फूल आकर के चला जाता है उसको हटा दें उस पे से। इससे क्या होगा, आपका जो पौधा है वो बुशी बन जाएगा, बिल्कुल अच्छे से गोल गोल या भरा हुआ दिखाई देगा और उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फूल आएंगे। petunia के अंदर बहुत सारे कलर आते हैं दोस्तों, मल्टी कलर ये प्लांट होता है, इसके अंदर बहुत सारे कलर होते हैं। आप देख सकते हैं जैसा कि मेरे पास ये अलग अलग सेट के जो हैं कलर हैं, ये सारे petunia हैं। ये इसके अंदर खुशबू नहीं होती है, खुशबू रहित प्लांट है दोस्तों ये। इसके अंदर सिर्फ शो कह सकते हैं हम, यानी देखने में इसमें खूबसूरती है, खुशबू लेस है ये। अब बात करते हैं इसके अंदर जो मिट्टी कैसी यूज करें, पानी कितना दें, फर्टिलाइज़र कौन सी यूज करें, इन सब टॉपिक्स पे हम बात कर रहे हैं। तो मिट्टी की बात करें तो दोस्तों इसको वेल ड्रेन मिट्टी ही चाहिए होती है। और वेल ड्रेन में क्या रहेगा कि पानी इसको ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है। पानी सिर्फ इतना चाहिए दोस्तों जितना कि इसके अंदर नमी बनी रहे और बाकी पानी एक्सेस हो वो बाहर निकल जाए। पानी खड़ा रहेगा तो ये पौधा जो है जल्दी ही सड़ जाता है और मर जाता है। यानी पानी से एक तरह से ऐसे समझिए कि इसको एलर्जी है, ज़्यादा पानी इसको नुकसान पहुंचाता है, पानी कम ही इसको चाहिए होता है।
और जितनी इसकी मिट्टी वेल ड्रेन होगी उतना ही इसके फूलों के अंदर कलर अलग अलग आएंगे दोस्तों। अब बात करते हैं इसकी सोइल फर्टिलाइज़र की। तो फर्टिलाइज़र में फ्लावरिंग प्लांट को जैसे कि आपको पता ही है पोटेशियम नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है। तो आप इसके अंदर जो रिच सोर्स हो पोटेशियम का या नाइट्रोजन का, वही इसके अंदर इस्तेमाल कीजिए। बनाना पिल्स जो होते हैं, केले के छिलके, उनको भिगोकर उनका पानी जो है वो यूज कर सकते हैं। या फिर इन दिनों में सरसों की खली आती है, उसको भिगोकर और उसका पानी जो है सॉल्यूशन बना करके वन रेशो टेन के रेशो में, यानी कि अगर एक गिलास आप सरसों की खली ले रहे हैं तो दस गिलास पानी में उसको मिलाइए और वो इसके अंदर यूज कीजिए। इसको सीड से ग्रो करने के लिए दोस्तों हर फ्लावर के नीचे एक सीड्स बनना स्टार्ट हो जाता है कुछ समय के बाद, जैसा कि आप ये देख पा रहे होंगे। ये जो है वो बीज है, इसमें से बिल्कुल टीनी साइज़ के छोटे छोटे बिल्कुल ही बारीक राई के दाने से भी छोटे बीज निकलते हैं। और इन्हीं बीजों को अगर हम स्प्रिंकल कर दें तो आसानी से इसमें से हमको पौधे तैयार मिल जाएंगे दोस्तों। ये जितने भी प्लांट आप देख रहे हैं ये सारे मैंने सीड से ही ग्रो किए हुए हैं। और सीड्स को ग्रो करने का तरीका जो है, इससे पहले की एक वीडियो मैंने petunia के ऊपर बनाई हुई है, उसका लिंक मैं आई बटन पे भी और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। उससे आप देख सकते हैं कि सीडलिंग कैसे तैयार करें, उन्हीं से ये सारे प्लांट तैयार हुए हैं दोस्तों। ये मैंने एक भी जो है नर्सरी से परचेज़ नहीं किया है। जब ये बड़े हो गए, इनमें से फ्लावरिंग आई तो पता चला कि किस में कौन सा कलर है। ये लास्ट ईयर के जितने भी सीड्स थे वो मैंने सारे कलेक्ट किए हुए थे और उन्हीं में से इन बीजों को लगाया है दोस्तों। आप नर्सरी से भी इन पौधों को ला सकते हैं। नर्सरी पे ये बीस तीस रुपए के ईजिली मिल जाते हैं, इससे ज़्यादा महंगे नहीं होते हैं। ये देखिए इस तरीके के बिल्कुल बारीक बारीक से सीड होते हैं जो कि इनके नीचे से निकलते हैं। एक ही एक ही फूल के नीचे से कई सारे बीज निकलते हैं और जितना भी आपको ये बीज दिखाई दे रहे हैं उतने ही पौधे इनसे तैयार किए जा सकते हैं। तो दोस्तों ये बाकी के कलर्स हैं, ये देख लीजिए कितना प्यारा कलर है जो कि petunia का है। और और भी इस टाइम पर सीजनल प्लांट बहुत सारे आते हैं जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं। आज जो है हम petunia पे बात कर रहे हैं, इसके बाद हम डायंथस पे बात करेंगे, किसी दिन किसी और फ्लावर के ऊपर बात करेंगे दोस्तों। तो अगर आप भी चाहते हैं इतने ही खूबसूरत और हेल्दी फ्लावर्स को अपने गार्डन में जगह देना, तो इस वीडियो को देखना, इससे आपको समझ में आएगी कि किस तरीके से हम इनकी केयर करें और किन किन बातों का ध्यान रखें। दोस्तों इसके ऊपर अगर हम पानी का स्प्रे करेंगे या किसी तरीके से फूलों के अंदर अगर पानी जाएगा तो पानी की वजह से फूल जल्दी डेड हो जाएंगे। हमको इसकी जड़ों में पानी देना है, न कि इसके ऊपर पानी को छिड़काव करना है। भूल के भी इसके ऊपर पानी का छिड़काव मत करना, उससे फूल आपके जो है डेड हो जाएंगे। और इसको फुली सनलाइट के अंदर रखना है, क्योंकि कोई भी फ्लावरिंग प्लांट क्यों ना हो वो सन की लाइट से ही खिलता है। तो अगर इसको सनलाइट नहीं मिलेगी तब भी ये खिलेगा नहीं, इसलिए आप इसको ऐसी जगह पे रखें इन प्लांटों को जहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट आती हो, सूर्य की धूप डायरेक्ट इनके ऊपर गिरती हो, जिससे कि इनके अंदर अच्छा खासा खिलाव आए। अभी आप देख सकते हैं फूल थोड़े से मुरझाए हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि सर्दियाँ बहुत है दोस्तों जिस टाइम ये शूट कर रहा हूँ, और धुंध गिरी हुई है जिसकी वजह से सूर्य दिखाई नहीं दे रहा है। बिना सूरज के इनकी हालत थोड़ी सी ऐसी हो गई है। जब सूरज आ जाएगा, यानी कि ये धुंध थोड़ी सी कम हो जाएंगी, तो उस टाइम पर ये अच्छे से खिल के आएंगे। अब ये देखिए, ये इसका एक और कलर है, प्यारा सा कलर है जिसके अंदर कितना अच्छा डिज़ाइन बना हुआ है। दोस्तों आप petunia से जो है वो हैंगिंग बास्केट भी तैयार कर सकते हैं। ये हैंगिंग में भी बहुत अच्छे दिखाई देते हैं और भर जो हैंगिंग बास्केट होती है वो भर जाती है दोस्तों। इसके लिए आपको बड़ा पोट लेने की ज़रूरत नहीं होती है। कोई बारह इंची या इससे छोटा गमला भी अगर आपके पास है तो आप ले सकते हैं, उसके अंदर भी ईजिली से ये चल जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, पूरी दीवार पर आपको दिखाई दे रहे होंगे अलग अलग कलर के petunias जो मैंने लगाए हुए हैं और कितने प्यारे दिखाई दे रहे हैं। अगर आपको भी इनसे रिलेटेड कोई और जानकारी चाहिए जो मैंने इस वीडियो में ना बताई हो और आपके पौधे में कोई प्रॉब्लम हो, फंगस हो किसी तरीके की, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं उसका सोल्यूशन आपको ज़रूर बताऊंगा। दोस्तों फंगस की बात रहे तो इसके ऊपर कम ही फंगस लगता है, इतना फंगस नहीं आता है। फिर भी अगर अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ रहा है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। दोस्तों साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। ऐसी ही वीडियो जो है इस चैनल पर आती रहती हैं और आपका बेनिफिट होगा दोस्तों।